हेलो फ्रेंट्स वेल्कम टो मैं चैनल दफोट प्लाजा आज की रेसिपी है इस्टेशन पर मिलने वाली पूरी भाजी इसके लिए मैंने यहां अलुकोट टोमेटो को अच्छे से कट करके वॉस करके ले लिया दो तिन सुखी लाल मेर्ज कशोरी मेती लाल मेर्ज पॉडर हल को छलिए बनाना शुरू करते हैं वह इस्टेशन पर मिलने वाली सिम्पल से आलू की सबज़े इसके लिए मैंने यहां एक कोकर लिया है तू टबल स्पून लिया है पंच पॉर्म की क्वांटिटी थोरी ज्यादा ही रखें अब मैंने इसमें प्रेट शीली डाल दी है हम इसे हलका क्रेकल होने देंगे जाना कि यह जले नहीं अब इसमें कटे हुए आलू को डाल देंगे आलू को अच्छे से मिला देने के बार अ है इस सब्यां की सबसे मारी खासी थे यह बहुत ही क्विए पर बन जाती है और बीना लासल के खाने में यह उत्रियक टेश्टी लगती है और जो भी मसाले तेल को अवैफ करते हैं वह भी इसे बहुत ही अराम से खा सकते हैं क्यूंकि मसालों में इसमें सर्फ वाल्दी तो मिनिट तक उसे हल्दी के साथ प्राइ किया है ताकि उसमें हल्दी का कच्छा पंटे चला जाए अब इसमें नमक अपने टेस्ट के नुशाब और रेट शिली पॉडर अपने टेस्ट के अपने डाल ले अब टमाटो को अच्छे तरीके से पकने के लिए हम इसे कवर कर द टमेटों अच्छे तरीके से सॉफ्ट हो गयає है यह बहुत अच्छे तरीके से सॉफ्ट हो गया है अब मैंने यहांच में युजक आनुकर कसूरी को डाला है इस तरफे में कसूरी मेथि और पंच पुरून का बहुत ही बड़ा रोल है इसलिए कोशिज करें कि आपको सुरीमिती को इसकी प्ना करें अब इनसाटी को मिक्स करके मैंने यहां पानी डाल दिया है आप अपने ग्रेवी के पूडिंग पानी की क्वांटिटी डाख सकते हैं अब कुकर का लीड लगाके हम इसमें दो सिटी आने का वेट करेंगे अब इसके साथ खाने के लिए हम पूरी कडो लगा लेते हैं मैंने यहां एक बोल क्यूं काटा लिया है और थोरी से सॉल्ड बस मैंने इसमें कोई भी मोहिन के लिए रफाइंड और चवाइन मंगने लिए यह सब किसी भी चीज का यूज नहीं किया है हम बस इसका इसे तरीके से सिंपल साथ डोबना लेंगे हमारा डोबन के तयार है चलिए कुकर को चेट कर लेते हैं सब्ची तो बन गई है अब आप सूच रहोंगे कि इतनी पानी की तरह सब्ची को हम कर सखाएंगे तो चलिए उसके लिए भी कुछ करते हैं मैंने आप मैसर के हब से अपने आधे आलो को मैस कर दिया है जिस पर इसकी ग्रेवी देख हो जाएगी तो लेजिए ये कोई कहने जिए इस्ट्रेशन साइड वाली आलो के सब्ची अपन के त्यार है चलिए आप पूरी ट्राइ कर लेते हैं मैंने आवल को गरम होने के लिए रख दिया है अब मैसरे वन बै बन करके अपने पूरी को तलते जाएंगे तो दिखा आपने हम नहीं यहां सब्जी में भी बहुत ही काम और बहुत ही कम मसालों का योज करके बनाया है और पूरी कीटो में भी बिकुल आपने हैं पूरी का योज नहीं किया है तो अगर आपको कोई भी ओल रिलेटेट हेल्थ इस्सु है तो भी आप यहां बोतीन पूरी तो खाई सकते हैं आप अपने घर में इस रेसिपी को एक बाद चरू ट्राइक करें आई होप आपको यह रेसिपी अच्छी लगेगे मैंने यहां वन बई वन करके पूरी को तल लिया है चलिए अब मेरके प्लेटिंग कर लेते हैं इस सब्जी पूरी को आप गर्मा गर्म ही सर्व करें क्योंकि यह गर्म खाने का अलगे टेस्ट है तो लेजी रेडी हो गई है आपको अगर यह रेसिपी पसंद आती है तो मेरे वीडियो को लाइक करना बिल्कुल न भूले मेरे चैनल को प्लेट सब्सक्राइब करते हैं अपरे फ्रेंड सेर्क में सेयर करते हैं थैंक्यू